हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. Hope करती हूँ आप लोग एकदम अच्छे से होंगे, एकदम सेहतमंद होंगे। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपना Full Day Routine in Sasural share करती हूँ। I hope आप लोग इस वीडियो को बहुत इंजॉय करेंगे। तो चलिए इस वीडियो के साथ स्टार्ट करते हैं। सो गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरे दिन की शुरुआत होती है साढ़े पाँच से छः बजे के बीच में। अभी पौने छः बजे हैं, मैं जस्ट सोकर उठी हूँ। मेरे बच्चे अभी स्टिल सो रहे हैं, वो six thirty to seven o'clock उठते हैं। तब तक मैं फटाफट से रेडी हो जाती हूँ, फ्रेशन अप होके। जो आप मेरे शिकागो के रूटीन वीडियोस देखते हैं ना, वो कहीं ना कहीं मेरे ससुराल वाले घर से इंस्पायर्ड हैं। शादी के पहले मैं भी आराम से लेट लेट सो के उठती थी, बट अंशुल की आदत थी कि वो हमेशा से सुबह जल्दी उठ जाते थे और अपने काम जल्दी से स्टार्ट करते थे। तो धीरे-धीरे शादी के बाद जब मैंने उनका रूटीन फॉलो करना स्टार्ट किया तो मुझे रियलाइज़ हुआ, जब मैं जल्दी उठ के अपने घर के काम, अ, करती हूँ तो मेरा पूरा दिन कितना ऑर्गेनाइज्ड रहता है, सारे काम कितने ईजिली फिनिश हो जाते हैं। फिर धीरे-धीरे करके मेरी भी हैबिट बन गई कि मैं सुबह थोड़ा जल्दी उठती हूँ और अपने घर के काम टाइमली फैशन में ख़त्म करने की कोशिश करती हूँ। तो यहाँ पे मम्मी पापा दोनों ही चार बजे उठ जाते हैं और उनका दिन कितना ऑर्गेनाइज्ड रहता है, मैं आपको दिखाऊंगी इस वीडियो में किस तरीके से मम्मी यहाँ पे मील प्लानिंग करती है, वो भी दिखाऊंगी। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो बस यहाँ पे मैं रेडी हो गई हूँ शावर वगैरह लेके, और मैंने ये कॉटन का प्लेन सा सूट पहना है because यहाँ पे काफ़ी गर्मी है, बट स्टिल मुझे अच्छा लगता है कि मैं अपने ससुराल वाले घर में हूँ तो सूट वगैरह पहन के थोड़ा सा ड्रेसअप होकर रहूँ। तो बस अब मैं आ गई हूँ रेडी होके नीचे। अ, पहले पानी पीऊँगी, उसके बाद मम्मी के साथ थोड़ा ब्रेकफास्ट में हेल्प करूँगी। ब्रेकफास्ट में आज पनीर के पराठे बने हैं जो आप अभी थोड़ी देर बाद देखेंगे जब हम लोग खाएंगे। बट मम्मी ना सुबह थोड़ा जल्दी बना के रख लेती हैं क्योंकि हमारी house help around seven o'clock आ जाती है। उससे पहले मम्मी की कोशिश रहती है कि ब्रेकफास्ट का सारा काम फिनिश हो जाए, किचन नीट एंड क्लीन हो जाए, जिससे कि जब हाउस हेल्प आए तो वो अच्छे से क्लीनिंग वगैरह कर दे और जो भी बर्तन हो वो क्लीन हो जाए। तो यहाँ पे मेरे गोविंद और केशव भी उठ के आ गए हैं। And thank you so much, आप केशव एंड गोविंद के लिए इतनी सारी ब्लेसिंग्स भेजते हैं। केशव का फर्स्ट बर्थडे आने वाला है दोस्तों। I still remember that time when my mom couldn't come during his delivery time and आप सबने इतनी ब्लेसिंग्स दी थी। Thank you so much. Now finally he is about to be a year old boy. I am really blessed to have you all in this motherhood journey. तो बस अभी दोनों बच्चे नीचे उठ के गए हैं, मैंने उन्हें कोकोनट वाटर वगैरह दिया है। इन the mean time मैं ऊपर आई थी, अपने बेडरूम को थोड़ा सा मैंने ठीक कर दिया है, बेडशीट वगैरह, अ, ठीक से बिछा दी थी। थोड़ी डस्टिंग हो जा, अ, कर देती हूँ क्योंकि यहाँ पे ना धूल मिट्टी बहुत हो जाती है, तो थोड़ी बहुत डस्टिंग डेली करनी पड़ती है। तो बस मैंने रूम को थोड़ा सा सेटल डाउन कर दिया है। अब जब, अ, दीदी आएंगी वो यहाँ पे झाड़ू पोछा लगा देंगी और बाकी के काम ऊपर वाले फ्लोर के कर देंगी।
और ये है मेरा गोविंद, इसको वो नीचे गया था तो उसकी माँ जी ने उसको कोकोनट वाटर दे दिया था, उसको भगोनी में ही पीना था तो वो यहाँ पे बैठ के आराम से कोकोनट वाटर पी रहा है। और अब बारी बात करते हैं ब्रेकफास्ट की। तो जैसा कि मैंने बताया था ब्रेकफास्ट में है आज पनीर के पराठे और ये मम्मी ने घर में अचार बनाया हुआ है, करौंदे का अचार है और नींबू का, बहुत ही टेस्टी अचार मम्मी बनाती हैं। तो ये है आज का मेरा ब्रेकफास्ट। और मेरे बच्चों का ना दिन पूरा नहीं होता जब तक वो अपने दादू की स्कूटी में ना घूमें। तो एक बार पापा के क्लिनिक जाने से पहले, फिर जब वो शाम को क्लिनिक जाते हैं तब भी एक राउंड स्कूटी से ज़रूर लगाते हैं। तो बस बच्चों को भी ब्रेकफास्ट वगैरह करा दिया था मैंने। उसके बाद अब मैं बच्चों को ऊपर लेकर आई हूँ, दोनों बच्चों को मैं रेडी कर रही हूँ शावर वगैरह करा के। केशु को रेडी कर दिया था और वो काफ़ी ज़्यादा स्लीपी हो रहा है, अभी थोड़ा सा क्रैंकी भी हो रहा है, उसके दांत भी निकल रहे हैं कुछ कुछ। तो जैसा कि आप देख रहे हो वो बेड पे ऐसे लेटा हुआ है, अभी मैंने उसको बस रेडी किया है। नीचे जाके उसको एक बॉटल दूध दूंगी, उसके बाद वो थोड़ा सो जाएगा। अगर आप उसका Full Day Routine देखना चाहते हैं तो मैंने रिसेंटली शेयर किया था, उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेकआउट ज़रूर करिएगा। तो बस ये यहाँ पे नीचे आके सो गया है। और गोविंद को मैंने यूट्यूब पे फोनिक्स की एक वीडियो लगा कर दी है, तो वो फोनिक्स प्रैक्टिस कर रहा है यहाँ पे बैठ के। और हाँ, काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि अंशुल का वर्क फ्रॉम होम चल रहा है या उनकी छुट्टियाँ चल रही हैं। तो दोस्तों इतनी लंबी ब्रेक तो कोई भी कंपनी से नहीं मिल पाती है, तो उनका वर्क फ्रॉम होम है and he has already travel back to US. वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बट जितने भी दिन वो इंडिया में थे उन्होंने बहुत ही कम ब्रेक्स लिए, बाकी वो वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे। तो बस हमारी हाउस हेल्प भी पूरी क्लीनिंग एंड ऑल करके जा चुकी हैं और यहाँ पे मम्मी कुछ ना कुछ किचन में बनाती रहती हैं। तो काफ़ी सारा वाटरमेलन आ गया था, तो मम्मी ने मम्मी ने बहुत सारा ना जूस बना दिया, तो उन्होंने ब्लेंड कर दिया था। मैंने बोला कि लाओ मैं इसे स्ट्रेन कर देती हूँ, ठंडा ठंडा जूस सबको सर्व करूँगी। तो मैं आपको दिखाऊंगी यहाँ पे मम्मी ना कुछ ना कुछ काम में लगी रहती हैं। सुबह ब्रेकफास्ट बनाने के बाद किचन क्लीन कर दिया था, उसके बाद प्लानिंग हो जाती है कि लंच में क्या बनना है, उसके हिसाब से सारी प्री प्रेप्स भी कर लेती हैं वो। तो कुछ इसी तरीके से ना मैंने उनसे होम मेकिंग सीखी है। एक्चुअली में जो मेरा रूटीन, जो मेरा काम करने का तरीका है ना, वो मेरी मदर इन लॉ से काफ़ी इंस्पायर्ड है, क्योंकि वो भी वर्किंग रही हैं। अब वो रिटायर हो गई हैं, बट उन्होंने भी काफ़ी लंबा टाइम जॉब की है। She is a gynaecologist. तो जैसे वो घर को ऑर्गेनाइज करती हैं, कामों को ऑर्गेनाइज करती हैं ना, मुझे बहुत इंस्पायरिंग लगता है। तो मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है। तो यहाँ पे हमारा वाटरमेलन जूस बन गया था, सारे काम फिनिश हो गए थे। केशु सो रहा था, तो मम्मी ने बोला कि उसको रूम में मैं अकेले नहीं छोड़ूंगी, तो वो रूम में बैठी हैं। तब तक आ, मैंने सोचा कि ये जो कपड़े धुले हैं उनको मैं ड्रायर कर दूं। यहाँ पे डेली डेली कपड़े वॉश होते हैं, डेली डेली लॉन्ड्री होती है, अनलाइक my home जहाँ पे मैं हर फ्राइडे लॉन्ड्री करती हूँ। तो ये हमारा पीछे का आंगन है जहाँ पे वॉशिंग मशीन वगैरह रखी हुई है, यहीं पे लॉन्ड्री हो जाती है और तार बंधे हुए हैं, यहीं पे हम लोग ड्राई कर देते हैं। अगर आप मेरा हाउस टूर व्लॉग देखना चाहते हैं तो वो मैंने लास्ट टाइम जब मैं 2019 में आई थी शूट किया था, पूरा डिटेल में अपना ससुराल का घर आप लोगों को दिखाया था। उस वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो पीछे आंगन में हम लोग थोड़े कलर्ड कपड़े डालते हैं जिनका कलर फेड होने के चांसेस रहते हैं, तो मम्मी कहती है वो पीछे डाल दो और बाहर वाले आंगन में हम लोग थोड़े मोटे जो कपड़े होते हैं ना, ब्लैक एंड वाइट कपड़े या टॉवल्स वगैरह वो सुखाते हैं। तो जैसे मम्मी सुखाती है वैसे ही मम्मी ने मुझे सिखा दिया है, तो वो चीज़ मैं भी फॉलो करती हूँ। और ये देखिए यहाँ पे टेन टेन हुआ है, मॉर्निंग के सारे काम ख़त्म हो चुके हैं। अब ना बहुत टाइम मिल जाता है। पापा क्लिनिक से अराउंड ट्वेल्व थर्टी आते हैं, उससे पहले काफ़ी टाइम होता है, आराम से बैठ के हम लोग खूब सारी गप्पे मारते हैं। बहुत थकान हो जाती है तो थोड़ा लेट जाते हैं, या फिर मैं बैठ के अपनी यूट्यूब वीडियोस एडिट कर लेती हूँ। तो आज मैं गोविंद को बिठा के बुक रीड करा रही थी उसको। सो I am trying कि जब हम इंडिया में हैं तब भी गोविंद की थोड़ी बहुत पढ़ाई चलती रहे, कभी हम रीडिंग करते हैं, कभी हम राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं। और ये जो बुक है वो मैंने ऑनलाइन बनवाई है गोविंद के लिए, ये पर्सनलाइज्ड बुक है, स्पेलर स्टोरी से मैंने ये बुक बनवाई थी। इसकी खास बात ये है कि आप इस बुक में ना बच्चों के लिए पर्सनलाइज्ड मैसेज ऐड करवा सकते हो, और बच्चों का नाम जब बार-बार बुक में आता है ना तो बच्चों को बहुत इंटरेस्टिंग लगता है और वो बुक को रीड करना चाहते हैं। तो मैंने ये दो बुक्स बनवाई थी, एक मैंने गोविंद के लिए बनवाई थी और एक मेरे भतीजे अद्वित के लिए बनवाई थी। तो उसको भी ये बुक बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। हार्ड बाइंड बुक है और काफ़ी अच्छी स्टोरी है। अगर आप पाँच से सात साल बच्चों के लिए कोई गिफ्ट देख रहे हैं, कोई पर्सनलाइज्ड बर्थडे गिफ्ट देख रहे हैं, then this book is a must. इसके सारी डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेकआउट ज़रूर करिएगा। तो चलिए अब चलते हैं लंच टाइम में। आज हमारे घर में बन रहा है कढ़ी चावल। मम्मी की कढ़ी वर्ल्ड की दी बेस्ट कढ़ी है, उनकी कढ़ी का फ्लेवर अनमैचेबल है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है उनके हाथ की कढ़ी। तो मम्मी ट्राई करती हैं हर हफ्ते एक बार कढ़ी वो मेरे लिए ज़रूर बनाएं। और ना मैंने उनके सुपरविजन में बहुत बार इस बार ट्राई किया कि मैं कढ़ी बनाऊं। उनके सुपरविजन में जब कढ़ी बनाती हूँ ना तो तो बहुत अच्छी बनती है। जब मैं अपने घर जाके इसी रेसिपी के साथ जब मैं बनाऊंगी ना तो कहीं ना कहीं मम्मी वाला फ्लेवर मिस हो जाता है, I don't know why, but हाँ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है मम्मी के हाथ की कढ़ी। उन्होंने सिंपल सा करी लीफ का तड़का बनाया और बस वही कढ़ी में ऐड किया था। इतनी लाजवाब कढ़ी बनी थी ना कि मैं आपको क्या बताऊँ, आप खुद भी देख रहे हैं। मम्मी ने आलू परवल की सब्ज़ी बनाई थी, राइस बनाया था और कढ़ी। ये फेवरेट कॉम्बिनेशन है कढ़ी चावल का मेरा, मम्मी के हाथ का स्पेशली। तो बस पापा क्लिनिक से आ गए थे, अब सबको गरम-गरम खाना सर्व हो गया है और हम पूरी फैमिली बैठ के आराम से अपना लंच एंजॉय कर रहे हैं। केशु अभी स्टिल सो रहा था, जब वो उठेगा तब मैं उसको बाद में लंच कराऊंगी। And this time is such a big blessing. मुझे बहुत अच्छा लगता है अपने पेरेंट्स के साथ बैठ के उनकी बातें सुनो, अपनी बातें सुनवाओ। इस हार्श कोविड टाइम के बाद हम अपनी फैमिलीज़ के पास आ पाए, उनसे मिल पाए, उनके साथ इतना क्वालिटी टाइम स्पेंड हम लोग कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। And I seriously hope and pray for all of you जो अपने घर अभी तक नहीं आ पाए हैं कि आप लोगों का भी अपना घर आने का प्लान जल्दी से जल्दी बने। तो बस अभी हम लोग यहाँ पे बहुत सारी चिट चैट कर रहे हैं, पूरी फैमिली आराम से बैठ के मम्मी के हाथ का बना खाना एंजॉय कर रहे हैं।
और अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से मम्मी मील प्लानिंग करती है शाम की इनिंग्स में। तो ये दोपहर का टाइम था, थोड़ा सबने खाना खाने के बाद रेस्ट किया और अब पापा वापस से क्लिनिक जा रहे हैं अपनी इवनिंग शिफ्ट के लिए। तो जैसा कि मैंने बताया था, मेरे बच्चों का दिन पूरा नहीं होता जब तक वो अपने दादू की स्कूटी पे ना घूमे। तो दोनों बच्चे फिर से अपने दादू की स्कूटी पे चढ़ गए हैं। पापा उनको राउंड लगवाएंगे, फिर से वो वापस घर आएंगे। और अभी शाम का टाइम है, मम्मी दूध लेने आ-, आती हैं, तो मैंने सोचा आज थ्रेडिंग करानी थी, तो मम्मी के साथ मैं भी आ गई थी। तो बस पार्लर में मैंने थ्रेडिंग कराई और अब घर आने के बाद मैं दोनों बच्चों को दूध दूंगी शाम का। तो यहाँ पे मैं दूध गर्म कर रही हूँ। अ, गोविंद के लिए चॉकलेट मिल्क बनाऊंगी, केशु के लिए बस सिंपल प्लेन मिल्क बॉटल में डाल के उसको फीड करूंगी। तो कुछ इस तरीके से रहता है हम लोगों का रूटीन। काफ़ी ज़्यादा काम नहीं है क्योंकि मेरे ससुराल में सिर्फ मैं और मेरी फैमिली ही है, मम्मी पापा हैं, तो काफ़ी चिल रहता है। मम्मी बहुत सारे काम खुद ही कर लेती हैं, बट स्टिल मेरा मन रहता है कि मैं मम्मी के साथ थोड़े बहुत कामों में लगी रहूँ। तो चलिए अब दिखाती हूँ मम्मी मील प्रेप किस तरीके से करती है। आपने देखा है ना, मैं पालक ब्लांच करके उसकी प्योरे बना के रख लेती हूँ, तो ये चीज़ मैंने मम्मी से सीखी है। कल पालक पनीर बनना है लंच में, तो प्योरे वगैरह आज बना के रख दी है, पनीर कट करके रख दिया है, आलू मैश करके रख दिया है, जिससे कि आलू के पराठे सुबह ब्रेकफास्ट में बन जाएं। तो इस टाइप की थोड़ी-थोड़ी मील प्लानिंग मम्मी शाम के टाइम पे कर लेती है नेक्स्ट डे की। और बस अब हम लोग डिनर की तैयारी कर रहे हैं। हम लोग ना थोड़ी जल्दी तैयारी कर लेते हैं, तो मम्मी दूध वगैरह बॉईल करी थी जो हम मार्केट से लेकर आए हैं। इन द मीन टाइम मैंने कहा कि लाओ मैं मम्मी चॉपिंग कर दूं, क्योंकि मम्मी को मेरे हाथ की चॉपिंग अच्छी लगती है, मैं जल्दी जल्दी चॉपिंग बोर्ड पे चॉपिंग कर लेती हूँ। तो बस आज डिनर में सिंपल सी लौकी की सब्ज़ी बनी है, मम्मी ने धनिया पुदीना की चटनी बनाई है अमिया डाल के, बहुत ही टेस्टी बनी थी। मैं भी ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जब वापस शिकागो जाऊँगी। तो बस हम लोगों का डिनर हो गया है। हम लोगों का डिनर यहाँ पे भी जल्दी हो जाता है क्योंकि पापा क्लिनिक से आते हैं तो भूख लगी होती है पापा को भी, तो जल्दी जल्दी हम लोग डिनर कर लेते हैं बाय सेवन ओ क्लॉक। और बस उसके बाद अब मैं किचन वाइंड अप कर दूँगी, किचन को क्लीन कर दूँगी। जो भी बर्तन वगैरह होते हैं वो हम इकट्ठे कर देते हैं क्योंकि नेक्स्ट मॉर्निंग हाउस हेल्प आती है, वही क्लीन करती है। तो यहाँ पे किचन की क्लीनिंग चल रही है। इन द मीन टाइम सब लोग बैठे हैं, गपशप चल रही है, बातें चल रही है और सब लोग डाइनिंग टेबल पे ही बैठ के बातें करते हैं ना, तो जब तक मैं क्लीनिंग कर रही हूँ तब तक मैं भी उनकी बातों में इन्वॉल्व हो जाती हूँ, तो अच्छा लगता है। तो कुछ इस तरीके से हमारी सिंपल सी फैमिली का रूटीन है। और यहाँ पे ये दो डोंगों में मम्मी ने दही जमा के रख, दूध जमा के रख दिया है कल के लिए, एक ब्रेकफास्ट में और एक लंच में। और जो डिनर में दही चाहिए होता है वो मम्मी नेक्स्ट डे ही जमाती है फ्रेश फ्रेश। और बस लास्ट काम है आज के दिन का, बच्चों की बॉटल को क्लीन करना। तो बस मैंने गर्म पानी से अच्छे से बॉटल को वॉश कर लिया है और अब मैं गर्म पानी भर के थोड़ी देर छोड़ दूंगी जिससे कि ये स्टेरलाइज हो जाएं। और उसके बाद हम लोग ना एज अ फैमिली अपने मंदिर में पूजा करते हैं, शयन आरती होती है हम लोगों के यहाँ।
हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, हनुमान आरती करेंगे। हमारा मंदिर ना मेरे रूम के ऊपर है, लाइक फर्स्ट फ्लोर पे है। तो मम्मी को आर्थराइटिस का पेन रहता है, तो कभी-कभी मम्मी आ जाती हैं, कभी-कभी मम्मी नहीं आ पाती हैं सीढ़ियाँ चढ़ के। तो मम्मी आज नहीं आई हैं, आज वो दिन था जब मम्मी को पैरों में काफ़ी पेन था। तो बस हम ही लोग हैं, पूजा करेंगे और ये मेरे दोनों बच्चे। तो इस तरीके से हम लोगों की फैमिली का रूटीन रहता है। आप लोग बताना हम लोगों का रूटीन आपको कैसा लगा। एंड दोस्तों अगर आपको इस टाइप के फैमिली व्लॉग्स पसंद है तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा एंड Instagram पे भी फॉलो कर लीजिएगा।
सो, दोस्तों ये था हमारा एक रैंडम सा दिन मेरे Sasural में। आप सब लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि प्रिया आप शेयर करो कि आपका दिन कैसा रहता है। सो, ऐसा ही रहता है टिपिकली अगर हम लोग कहीं बाहर नहीं जाते वैसे हम लोग यहाँ पे आने के बाद बहुत घूमे हैं जो कि मैंने वीडियोस में ब्लॉग्स में आप लोगों के साथ शेयर किया है। अभी शाम का आठ ही बजा है हम लोगों के यहाँ डिनर विनर बहुत जल्दी हो जाता है। तो जो भी रूटीन आप मेरा शिकागो में देखते हो ना कहीं ना कहीं वो इसी घर से इंस्पायर्ड है। तो बस अभी मैं हम लोग अपने रूम में आ गए हैं। पापा मम्मी जल्दी सो जाते हैं क्योंकि वो लोग सुबह चार बजे उठते हैं। तो अभी बच्चों को बस मैं दूध वगैरह पिलाऊंगी, दोनों का दूध मैं बना के लेकर आती हूँ। दूध पिला के बस उनको रेडी करूंगी बेड के लिए and then they will sleep around nine thirty. यहीं यहाँ पे भी सोने का हमारा टाइम नाइन थर्टी ही रहता है। एंड I hope आपको ये ग्लिम्सेस अच्छे लगे होंगे। I am really sorry अगर ये व्लॉग छोटा बने बड़ा बने, मुझे नहीं पता, मैं एडिट करूंगी तब मुझे पता चलेगा कितना बड़ा बना ये। बट मैंने कोशिश की है कि अपने दिन की छोटी छोटी ग्लिम्सेस आप लोग के साथ शेयर करूं, because आप लोग चाहते थे मेरा दिन देखना। एंड I hope आपने इंजॉय किया होगा। अगर आप इंजॉय करते हो ऐसे वीडियोस तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा एंड Instagram पे फॉलो कर लीजिएगा। तो बस अब मैं लेती हूँ आपसे विदा, फिर से मिलती हूँ एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए बहुत सारा खुश रहो, मुस्कुराते रहो। Take care, bye bye, good night, good night, good night, good night, good night, good night.
Good night. Good night.